सुबह की सैर करते हुए नागपुर के लोगों ने नए साल की पहली सुबह मनाई। नागपुर के नागरिक मंच ने अजनी रेलवे कॉलोनी क्षेत्र में इस अनूठे कार्यक्रम का आयोजन किया था। अजनी रेलवे कॉलोनी क्षेत्र में रेलवे के मल्टी इंटर मॉडल स्टेशन की एक परियोजना प्रस्तावित है। इस परियोजना को वास्तविकता बनाने के लिए रेलवे कॉलोनी क्षेत्र में 7000 से अधिक पेड़ काट दिए जाएंगे। इसके अलावा रेलवे कॉलोनी क्षेत्र में ब्रिटिश काल में स्थापित क्वार्टर भी ध्वस्त कर दिए जाएंगे। शहर के पर्यावरण कार्यकर्ताओं ने एक रुख अपनाया है कि परियोजना को अजनी में जगह नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि परियोजना के लिए बड़ी संख्या में पेड़ों को काट दिया जाएगा। ऐसी आकांक्षाएं हैं कि यह परियोजना पर्यावरण को नष्ट कर देगी, इसलिए अजनी वन बचाओ आंदोलन उभरा है। इस आंदोलन को भारी समर्थन मिल रहा है। नागरिकों को विषय समझाने की कोशिश करने के लिए नागरिक मंच ने नए साल की पहली सुबह एक सुबह की सैर का आयोजन किया। सुबह की सैर में बड़ी संख्या में युवाओं, महिलाओं और क्षेत्र के नागरिकों ने भाग लिया। इस समय पर्यावरणविद डॉक्टर जयदीप दास, प्रकृति प्रेमी विजय घुगे, अरण्य पर्यावरण संस्थान के राज मदनकर, विरासत के व्यवसायी संदीप पाथे और कल्पवृक्ष संस्था के वैभव राउत ने दर्शकों को मार्गदर्शन किया। विकास और विनाश के बारे में बात करने के बजाय नागरिकों को इस परियोजना के लिए विकल्पों का सुझाव देना चाहिए। अरण्य पर्यावरण संस्था के प्रमुख राज मदनकर ने लोगों से अपील की कि वे शहर के हीरत पट्टियों को बचाने के लिए लोकतांत्रिक तरीके से अपनी आवाज बुलंद करें। खापरे में खाली जगह की उपलब्धता के बावजूद अजनी में इस परियोजना के लिए आग्रह करना पर्यावरण के लिए विनाशकारी होगा। पर्यावरणविद डॉक्टर जयदीप दास ने विचार व्यक्त किया कि नागरिकों को परियोजना को स्थानांतरित करने के लिए सरकार पर दबाव डालना चाहिए। यदि पानी और जंगल सुरक्षित है तो मनुष्य जीवित रहेगा, लेकिन भविष्य में उसे ऑक्सीजन की तलाश में इधर-उधर जाना पड़ेगा। प्रकृति प्रेमी विजय घुगे ने युवाओं से पर्यावरण को बचाने की पहल करने की अपील की। इस समय अजनी रेलवे कॉलोनी के क्षेत्र में पेड़ लगाए गए थे। कॉलोनी में रहने वाले परिवारों ने घोषणा की कि वे इन पेड़ों को बचाने के लिए पहल कर रहे हैं। आयोजन में बड़ी संख्या में रेलवे मेन स्कूल के पूर्व छात्र भी मौजूद थे। अमित बांदुरकर, अभिजीत झा, गजेंद्र सिंह लोहिया, वैभव शिंदे पाटिल, अभिजीत सिंह चंदेल, प्रतीक बैरागी, श्रिया ठाकरे, शशांक गेटवार, शिवा लाडकर, आकाश जगदल, सोमनाथ जाधव और नागपुर नागरिक मंच के अन्य सदस्य उपस्थित थे।